Shahrukh Khan और deepika पादुकोण की फिल्म pathaan में भगवा रंग के अपमान पर विवाद जारी है। जिसे देखो वो फिल्म का विरोध कर रहा है। ट्वीटर पर तो फिल्म को लेकर विरोध पहले से ही हो रहा है, वहीं अब तो लोग सड़क पर आकर फिल्म का विरोध कर रहे हैं। कोई शाहरुख का पुतला जला रहा है तो कोई उन्हें धमकी दे रहा है। बीजेपी नेताओं से लेकर साधु संतों तक ने इस फिल्म को बैन करने की मांग कर डाली है। वहीं इसी बीच संत श्री चिन्मयानंद बापू ने इस मामले में शाहरुख खान पर निशाना साधा। चिन्मयानंद ने कहा कि भगवा रंग भारत की शान है, शाहरुख ने इसका अपमान किया है, उन्हें भारत छोड़कर pakistan चले जाना चाहिए। pathaan फिल्म में भगवा रंग को गाली दी गई है। मैं ऐसे पूरे समुदाय के लोगों से कहना चाहता हूं कि जिस देश में तुम रहते हो उसके तिरंगे में भी भगवा है। भगवे रंग को बेशरम कहने से बड़ी दुख की बात नहीं हो सकती। चिन्मयानंद ने आगे कहा, मैं पूरे देश से अपील करता हूं, ऐसी फिल्म का कड़ा विरोध होना चाहिए और सेंसर बोर्ड को ऐसी फिल्मों पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। चिन्मयानंद ने कहा, शाहरुख और deepika पादुकोण ने pathaan फिल्म में अश्लीलता दिखाई है। बात करें pathaan की तो इसके मेकर्स ने कुछ दिनों पहले beshram rang नाम का गाना रिलीज किया था, जिसके बाद से pathaan के मेकर्स और कलाकारों को लगातार घेरा जा रहा है। विरोध करने वाले लोगों ने shahrukh khan को चुनौती दे डाली है कि वो pathaan अपनी बेटी सुहाना के साथ देखने जाए और वहां से तस्वीर शेयर करें कि वो ये फिल्म सुहाना के साथ देख रही हैं। किंग खान ने अभी तक इस तरह के बयानों का जवाब नहीं दिया है। बता दें, जब से इस फिल्म का टीजर रिलीज हुआ है तभी से इसे लेकर बवाल मचा हुआ है। लोग ट्विटर पर जमकर boycott pathaan का ट्रेंड चला रहे हैं। इतना ही नहीं, pathaan का विरोध उनके गाने beshram rang ने और ज्यादा बढ़ा दिया है। हिंदू ही नहीं, मुस्लिम संगठन भी pathaan का विरोध कर रहे हैं। हाल ही में शाहरुख मां वैष्णो देवी के दर्शन करके आए थे, इसे लेकर भी बवाल मचा हुआ है। बता दें, pathaan को सिद्धार्थ आनंद ने डायरेक्ट किया है। शाहरुख की ये फिल्म पच्चीस जनवरी को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होगी। इस फिल्म के जरिए शाहरुख चार साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी करने जा रहे हैं। फिल्म में शाहरुख के साथ एक्ट्रेस deepika पादुकोण और जॉन अब्राहम भी मुख्य भूमिका में होंगे। देखने वाली बात अब ये होगी कि बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का क्या हाल होता है। वैसे आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना है, कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें।